हमें किन-किन पौदों की जरूरत है अपने गार्डन में सबसे पहले हमें ये चेक करना होता है कि कौन से प्लांट जो अब मैं खरीदना चाहती हूँ या खरीदना चाहता हूँ सीजन में जो सीजन चल रहा है और कितने दाम में मिलेगा कहा सस्ता मिलेगा इसलिए हम नरसरी चेक करते रहते हैं अगर आपके पास लोकल नर्सरी में अच्छे प्लांट थोड़े महंगे भी मिलते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि खरिद लेना चाहिए क्योंकि बहुत जादा दूरी कि अगर नर्सरी में हम जाते हैं तो वहां आने जाने का पेट्रोल और डीजल भी खर था कि 2000 से अंदर में सामान खरीदूंगी और ये सामान आज प्लांट में खरीद कर लाई मैं सरिता दिल्ली से आप सरका बहुत स्वागत है आज मैं सारी मेरे ओफिस के पास में यानि की कानाट प्लेस में सैनी नर्सरी है वहां में चलिए गई जब मेरे चुटलो गई तो और वहां सी कुछ मैंने प्लांस करीदे हैं मैं बहुत सारे वीडियो देखती रहती हूं, बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर मित्र हैं या फिर मुझे सजेस्ट करते रहते हैं कि सैनी नर्सरी से आप कुछ प्लांट्स लेके आए सर्था जी वहां अच्छे मिलते हैं तो चलिए आज मैं कुछ ऐसे फॉलेज वाले प्लांट्स लेकर के आई हूं और फ्लाविंग प्लांट तो ऐसा फूलो वाला कोई प्लांट में लेके नहीं आई हूं तो चलिए हम देखते हैं और आप सबसे रिक्वेस्ट करने की होगी, अगर आप सब पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं और मेरे चानल पर है तो फ्लीज आप सब सबस्क्राइब कर लीजे मेरे चानल को और अगर वीडियो पसंद आएगा मेरी ये purchasing जो है वो पसंद आएगी plants की तो उसे like भी कर दीजिएगा तो आएए बिल्कुल अब समय नहीं गवाते हैं चलते हैं वो plants देखते हैं जो plants में Sunny Nursery CP यानि कि Shiva जी स्टेडियम के पास जो है वहाँ से खरीद के लाई हो तो आएए आपको मैं दान के साथ में वो सारे plants दिखाते हूँ चलिए आएए मेरे साथ में तो साथियो बहुत जादा purchasing मैंने नहीं की है थोड़े से ही plants खरीदे हैं क्योंकि कुछ plants मेरे garden के खराब हो गये थे जिसी कोलियस का प्लांट है इसकी मैं तीन वेराइटी लेकर के आई हूँ और ये मेरे पिछले साथियों में ही बारिश जब होई थी तब उस टाइम में बहुत खराब हो गया था मैं उतना उसकी केर नहीं कर पाई तो ये जितने plants हैं बहुत छोटे छोटे हैं आप ये देखे कि प्लास्टिक पाउच में लगा हुआ है और ये बिल्कुल 4-4 इंच के plants है तो ये 20-20 रुपे के हमें मिले तो एक वेराइटी का दो लिया मैंने ये रेड वाले दो लिये औ और एक ये बहुत ही खुबसूरत सी इसकी पत्तियों का डिजाइन है आप देखे बहुत ही अट्रैक्ट कर रहा था मुझे है तो प्लांट बहुत ही छोटा बिल्कुल 2 इंच का है पर ये भी 20 रुपे का मिला तो मुझे ये 20-20 रुपे के मिले तो ये 6 प्लांट मैंने 3 व अब ही मैं इसे री पॉट नहीं करूंगी और इसलिए मैंने ये ला करके अभी रखा ही रखा है आपके सामने ही तो मैं सारा कुछ ले के आ रही थी तो ये देखे ये भी प्लांट बहुत हेल्दी सा है और ये मुझे 280 रुपे में मिला इसके बाद मैं ये ब्रोकेन हार्ट का ये प्लांट ले करके आई हूँ बहुत अच्छी स्थिती नहीं थी बहुत सारे उनके प्लांट से जो लगे हुए थे उसमें से बहुत सबसे अच्छा वाला मैं चूज करके लाई हूँ हाला कि इसकी पतियां पीली हो रही है पट दो चार कटिंग इन्होंने ये है इसके बाद मैं ये बनाना सीडम जो है ये ले करके आई हूँ और ये उन्होंने मुझे दिया धाई सो रुपे का बस एक ही प्लांट लगा हुआ ये देख रहे एक कटिंग ये इसमें लगी हुई है और वही कटिंग थोड़ी से नीचे की तरफ जा रही है तो ये उन्ह बहुत अच्छा लगा इसकी पत्यों का डिजाइन मुझे बहुत ही खुबसूरत लगा ये मैंने लिया ये भी मुझे उन्होंने धाई सो रुपे का ही दिया है और इसके अलावा दो लेंटाना के प्लांट मैंने खरीदे है छोटी छोटे ये देखे ये भी चार इंच के लगा हुआ है और बिल्कुल एक एक स्टीक लगी हुई है ये 40-40 रुपे का उन्होंने दिया तो ये छोटी सी मैंने पर्चेजिंग की और एक ये प्लांट मैंने खरीदा है एगलोनीमा का है जो ग्रीन पत्यों वाला है बहुत अच्छा सा हेल्दी सा नई पत्या भी इसम चार कटिंग लगी हुई है एक में जो स्टेम है इसका ये लगा हुआ है इसमें आप देखिए कि बीच में ये पत्या न democr स्वाली निकल आई है और तीन कटिंग और साइड में लगी हुई है तो टोटल इसमें चार कटिंग है और ये मुन्होंने मुझे बहुत सस्ते में सिर्फ 100 रूपीज का यह था, तो यह चोटी सी पर्चेजिंग थी, 1450 रूपीज मैंने उन्हें पे किया, और मैं यह ले करके आ गई हूँ, अब इन्में से कुछ ऐसा प्लांट नहीं है, जिसे मुझे रीपॉट करना है, सारे पॉट में ही लगे हैं, अब इसी में रहने और मैं इसे रीपॉट कर दूँगी, अभी तो बरसात है, और मिट्टी सब की गिली है, तो यह चोटी सी पर्चेजिंग आप सबको मेरी कैसी लगी, साथ यो जरूर बताईएगा, और सब्सक्राइब तो हम करी लेंगे, और अगर वीडियो पसंद आया है, तो प्लीज ला कर दो हमस्कत्